delhi में जो किया इन्होंने, वही सोच रहे थे शायद हम यूपी में भी कर लें। ऐसी ही पार्टी के संजय सिंह हैं जिन्होंने सोचा कि शायद यूपी के अंदर भी हम दंगा भड़का के शायद इलेक्शन जीत जाएं, क्योंकि इलेक्शन आने वाले हैं पंचायतों के। अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट उनके खिलाफ एनबीडब्ल्यू करती है और हाई कोर्ट इलाहाबाद उस एनबीडब्ल्यू को निरस्त करने के लिए राजी नहीं होता, उनके खिलाफ नो एफआईआर हो जाती हैं। उन्होंने ऐसे घृणात्मक स्टेटमेंट्स दी हैं जिनको सुन के एक आदमी बड़ा ही लज्जित होता है। इस चैनल के सभी श्रोताओं का मेरा हार्दिक अभिनंदन। मैं SD Windlesh, advocate from Delhi. मैं आज आपको आपकी पार्टी के एक Rajya sabha के एमपी के बारे में कुछ बताना चाहता हूं। नाम है संजय सिंह और आप पार्टी के स्पोक्समैन हैं और उनको यूपी का नियुक्त किया गया फॉर इलेक्शन पर्पस, इंचार्ज बनाया है उनको। और जनाब जाते हैं यूपी में, स्कूलों का निरीक्षण करते हैं, कई दफ्तरों का निरीक्षण करते हैं और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और जा कर के वहाँ एक ऐसी स्टेटमेंट देते हैं जिससे कि दो कम्युनिटीज़ में एक दूसरे को लड़वाने की कोशिश करते हैं। वो बड़े खुले मंच पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। delhi में जो किया इन्होंने, वही सोच रहे थे शायद हम यूपी में भी कर लें। जिस तरह से इन्होंने delhi में इलेक्शन जीती और एन ब्लॉक वोटें जो है ना एक पर्टिकुलर कम्युनिटी की हासिल करी, ऑन कमिटमेंट कि हम आपको पूरा फ्रीडम देंगे इलेक्शन के बाद अगर मैं सीएम बन गए, without caring for the majority of this citizen of this country. और सब क्या गिफ्ट दिया उन्होंने, delhi के अंदर रियॉट्स फैलाए और जो ताहिर हुसैन थे जिन्होंने कोर्ट में एडमिट किया, चार्जशीट के अंदर हुआ है, जो जेल में हैं, जिनके ऊपर देशद्रोह का मुकदमा है, for spreading hatred among the, ऐसी ही पार्टी के संजय सिंह हैं जिन्होंने सोचा कि शायद यूपी के अंदर भी हम दंगा भड़का के शायद इलेक्शन जीत जाएं, क्योंकि इलेक्शन आने वाले हैं पंचायतों के। तो ऐसे माहौल में अगर यूपी की पुलिस दो कम्युनिटी के अंदर झगड़ा रोकने के लिए या मनमुटाव रोकने के लिए उनके खिलाफ एफआईआर कर देती है, तो मुझे बताओ क्या ये उनकी फ्रीडम ऑफ स्पीच के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन है? क्या ये फेयर एंड फ्री इलेक्शन के अंदर कोई रुकावट है? अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट उनके खिलाफ एनबीडब्ल्यू करती है और हाई कोर्ट इलाहाबाद उस एनबीडब्ल्यू को निरस्त करने के लिए राजी नहीं होता, उनके खिलाफ नो एफआईआर हो जाती हैं। उन्होंने ऐसे घृणात्मक स्टेटमेंट्स दी हैं जिनको सुन के एक आदमी बड़ा ही लज्जित होता है। और अब वो Supreme court चले गए थे कि साहब ये जितनी भी एफआईआर हुई, नो की नो एफआईआर, इन सबको यूपी से बाहर किया जाए, क्लब करके, और वहाँ इनकी सुनवाई की जाए। मतलब कहने का ये, ये चाहते हैं कि सब कुछ जो है ना यूपी से delhi में आ जाए और delhi में इनकी अपनी सरकार है और कह करके सारी एफआईआर को क्वैश करा देना, ये इनकी इंटेंशन थी। और फिर जो एनबीडब्ल्यू यूपी गवर्नमेंट की या यूपी पुलिस ने इशू किया, उस Supreme court ने इनकी मानी नहीं। तो जनाब अली ने किसान आंदोलन की आड़ के अंदर Rajya sabha में बड़ा दंगा उछाला, बड़ी हुड़दंग मचाई। नतीजा ये कि उनको उससे बाहर कर दिया। कुछ दिन पहले इन्हीं साहिबजादों ने मुजफ्फरनगर के अंदर एक महापंचायत की थी किसानों की, जहां इन्होंने जाटों को भड़काया था कि साहब धरने से नहीं उठना है, तीनों कानून वापस कराएंगे, आप पार्टी आपका पूरा सपोर्ट करती है, केजरीवाल आपके साथ खड़ा हुआ है। अरे भैया ये तो बता दो, इन तीनों कानूनों में किसान के खिलाफ कौन सी ऐसी चीज़ है जिसके लिए सत्तर दिनों से ये किसान आंदोलन चल रहा है और 2024 तक ले जाने की इसकी पूरी की पूरी उनकी प्लानिंग है। इतना पैसा क्या ये चाइना से मंगा रहे हैं या आपका इमरान साहब दे रहे हैं या ब्रिटेन से आ रहा है, कनाडा से आ रहा है, कहाँ से आ रहा है भैया ये तो बता दो। इलेक्शन जीतना बुरी बात नहीं है, एमपी बनना बुरी बात नहीं है। एमपी बनने के बाद कम से कम आपको मौका मिलता है कि आप देश की, अपने इलाके की जनता की सेवा कर सको और देश के हित के बारे में कुछ सोचो, देश को आगे बढ़ाने के लिए कुछ सोचो, ना कि ऐसा हुड़दंग मचाओ कि पूरे देश में या delhi जो राजधानी है जिनमें उनका राज चल रहा है, एक law and order position create कर दो। किसानों को सरकार के खिलाफ इतना भड़काओ, इतना भड़काओ कि वो लाल किले के ऊपर चढ़कर अपना हिंदुस्तान का जो झंडा है तिरंगा उसको फेंक दे। क्यों भाई? एक आपका फंडामेंटल राइट है कि आप कुछ भी कर ले, कोई कार्रवाई नहीं होगी। अरे भैया, अगर आपको प्रोटेक्शन चाहिए तो वो हाउस में मिलती है आपको, आप वहां कुछ भी बोल लीजिए Rajya sabha में, सब माफ है। आप एक कौन है? पब्लिक सर्वेंट हैं, लोगों की सेवा के लिए आपको उन्होंने चुना है, ना कि गुंडागर्दी करने के लिए, ना कि किसानों को देश के प्रति भड़काने के लिए, ना कि delhi का जो पैसा है बेतुकी जगह बर्बाद करने के लिए, ना कि delhi वासियों को परेशान करने के लिए। संजय सिंह भैया, आप तो उनके स्पोक्समैन हैं, जरा अपने अंदर तो झांक लीजिए, अपनी पार्टी को देखिए। आपकी पार्टी नाम तो आपने बहुत अच्छा रखा, आप मतलब जो कुछ भी है वो तेरा है, मेरा कुछ नहीं है। और अब आप क्या करें, जो कुछ भी है मेरा तेरा कुछ भी नहीं है। आपने तो पब्लिक को बिल्कुल नकार दिया है delhi वालों को, जिन्होंने आपको आपके झूठे वायदों के ऊपर, आपके जो आपने वो फुलझड़ी हाथ में दी थी, रूंगा जिसको बोलते हैं, बचपन में आप सब्जी लेने जाते तो एक वो रूंगा देते थे हमें, पंसाई जाते तो वो हमें गोली देता, खा ले बेटा तो दोबारा मेरे पास जरूर आई हो। इसी तरह उन्होंने फ्री वाईफाई का, फ्री वाटर का, फ्री इलेक्ट्रिसिटी का और लेडीज़ के लिए फ्री डीटीसी राइड का झुंझुना दे दिया और साहब एब्सोल्यूट मेजोरिटी के अंदर बैठ गए। अरे बिठाया तो आपको delhi की जनता ने, तो ये बताओ delhi के लिए आपने क्या किया? जो आप यूपी में जा रहे हैं, जो delhi का बर्बादी करी वो यूपी को बर्बाद करने पे तुले हैं क्या? कभी कहते हैं हम सब पंजाब में इलेक्शन जीत जाएंगे, किसानों का साथ देंगे। ये कानूनों में किसानों के खिलाफ कोई ऐसी बात नहीं है जो कि आप लोगों को भड़का रहे हैं। साहब सरकार को बोलो किसान कानून वापिस, हम आपके साथ खड़े हैं, आपको खाना देंगे, आपको लाइट देंगे, आपको बिजली देंगे। अरे सरकार चाहती है कम से कम delhi जो है देश की कैपिटल है, यहाँ आना जाना लोगों का लगा रहता है, बहुत ज़रूरी है। पता नहीं कोई बीमार कहाँ से मरने के लायक हो रहा है, वो delhi में एम्स के अंदर ट्रीटमेंट कराना चाहता है और आपने बॉर्डर सारे सील कर रखे, अंदर नहीं आने देते, बाहर नहीं जाने देते। और अगर मैं घर में आके जाके उर्धंग मचाऊं आपके, तो क्या आप घर के चारों तरफ कोई सिक्योरिटी का बंदोबस्त नहीं करेंगे? अगर Delhipolice ने delhi की जनता की सुरक्षा के लिए जो 26 जनवरी वाला कांड दोबारा न हो, ऐसी व्यवस्था बॉर्डरों में कर दी है कि वो जो हुड़दंग थे, जो नोटोरियस एलिमेंट थे, जो निहंग थे उसके अंदर, और जो खालिस्तानी उसके अंदर थे, जो दस साल के जो कम्युनिस्ट के फॉलोअर्स थे, कॉमरेड थे, वो अपने अपने ट्रैक्टर के ऊपर स्पीड से चला करके delhi वासियों के लिए या Delhipolice के लिए एक आफत ना खड़ी करें। आपने तो delhi वासियों को बिल्कुल नेग्लेक्ट कर दिया, कोई परवाह नहीं कर रही। अगर Delhipolice delhi वासियों की जान माल की सुरक्षा करना चाहती है तो उसमें भी आपको इतराज है। क्या इसीलिए आपको जिताया था हम लोगों ने? क्या आपकी पार्टी इसीलिए वोट दी थी कि आप हमें कभी किसान रैली के तहत ला करके ट्रैक्टरों से मरवाए हमें? लानत है आपके इस देश प्रेम की। अगर कोई मुझसे पूछे, मैं तो कहूँगा देश के लिए मैं सब कुछ कुर्बान करने को तैयार हूँ। देश है तो मैं हूँ, देश नहीं तो मेरी कोई औकात नहीं है। और sanjay जी, आप भी ये कहना शुरू करो कि देश है तो आप हैं, अगर देश नहीं तो आप नहीं। पर आप, मुझे नहीं लगता ये चीज़ कहोगे। आप तो कहोगे मैं हूं तो देश है, मैं नहीं तो देश नहीं। तो सर थोड़ा सुधर जाओ। अगर आपने दोबारा इलेक्शन करना है, दोबारा आपकी पार्टी को यहाँ लाना है, यूपी में लाना है, पंजाब में लाना है, तो कुछ काम देश के हित में करिए, देश को मत तोड़िए। पब्लिक नकार देगी आपको। आज हिंदू जाग गया है, हमें वही नेता चाहिए जो देश के हित में सोच सकें। हमें इस टाइप के देशद्रोही जो हिंदू मुस्लिम को बांटने की कोशिश करें, एक दूसरे को लड़ाने की कोशिश करें, हमें कोई आवश्यकता नहीं है। जय हिंद।